नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि All Translator एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि All Translator एप्लीकेशन क्या है और इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको All Translator एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको All Translator एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको 48 रिव्यू देखने को मिल जाती है, 12 प्लस रेटेड देखने को मिल जाती है, टेन टी प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है और इस एप्लीकेशन को 4.6 स्टार मिले हुए हैं। इसके बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन के अलग अलग फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गई जहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपको All Translator एप्लीकेशन को ओपन करना है। All Translator एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गई जहां पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एप्लीकेशन लोडिंग हो रही है और गई जहां पर आपको एक एड शो हो रही है, इस एड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है। एड को क्लोज करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर All Translator एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और गई जहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको ऊपर की ओर सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप जो भी सर्च करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं। तो गई यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ विराट कोहली। विराट कोहली सर्च करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सर्च बार के ऑप्शन पर क्लिक करना है और गई जहाँ पर आपको विराट कोहली के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप सर्च बार में जो भी सर्च करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आपको टेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। टेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको लैंग्वेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जिस पे लैंग्वेज को जिस पे लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं इंग्लिश के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। इंग्लिश के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग अलग कई सारी लैंग्वेज देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप जिस भी लैंग्वेज को सेलेक्ट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो गई जहाँ पर मैंने इंग्लिश लैंग्वेज को सेलेक्ट किया है। इसके बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप किस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैं हिंदी लैंग्वेज के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप जिस भी लैंग्वेज को सेलेक्ट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप किस लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस लैंग्वेज को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो गई जहाँ पर मैंने फ़िलहाल हिंदी लैंग्वेज को सेलेक्ट किया। हिंदी लैंग्वेज को सेलेक्ट करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इंटर टेक्स्ट हर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
यहाँ पर आप जो भी टाइप करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप टाइप कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैंने टाइप किया है how are you. How are you type करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको ट्रांसलेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ट्रांसलेट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इंग्लिश में टाइप किया था how are you और हिंदी में ट्रांसलेट हो चुका है क्या हाल है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप जिस भी सेंटेंस का ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस सेंटेंस को टाइप करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ओसीआर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप जिस भी सेंटेंस या पैराग्राफ का ट्रांसलेट करना चाहते हैं उस सेंटेंस या पैराग्राफ का फ़ोटो क्लिक करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको फास्ट वीपीएन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर All Translator एप्लीकेशन में वीपीएन सर्वर को कनेक्ट करना चाहते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको कनेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कनेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको कनेक्शन रिक्वेस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है। परमिशन को अलाउ करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर वीपीएन सर्वर अपने मोबाइल में कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप All Translator एप्लीकेशन में वीपीएन सर्वर को अपने मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं और उसे यूज करने के बाद उसे डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आपको डिस्कनेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। डिस्कनेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर वीपीएन सर्वर अपने मोबाइल में डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप All Translator एप्लीकेशन में वीपीएन सर्वर को अपने मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको नीचे की ओर अलग अलग वेबसाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप जिस भी वेबसाइट को यूज़ करना चाहते हैं उस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको Google, Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, Amazon, TikTok, Yahoo अलग अलग कई सारी वेबसाइट देखने को मिल जाती है। तो गाइस यहाँ पर आप स्टेप बाय स्टेप सभी वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप All Translator एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें comment करके ज़रूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।